जय हिंद डियर स्टूडेंट, इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Properties of Beta particle. ठीक है, तो फर्स्ट प्रॉपर्टी इसमें क्या होने वाली है Properties of Beta particle में, कि beta particle fast moving electron है। तो आप ऐसे लिख सकते हो कि beta particle are fast moving electron. अच्छा, अगर ये फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन है तो इसका एक सिंबल भी हम यहाँ पर बता देते हैं। Fast moving electron emitted from the nucleus. कहाँ से इमिट होता है? न्यूक्लियस से इमिट होता है। ठीक है, और फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन है। और सिंबल इसका क्या होगा? इसको हम रिप्रेजेंट करते हैं माइनस वन और बीटा जीरो से, या फिर हम इसको रिप्रेजेंट करते हैं माइनस वन इलेक्ट्रॉन मतलब स्मॉल ई और पावर जीरो से, ऐसे रिप्रेजेंट करते हैं। ये फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस से रिप्रेजेंट होता है उसको रिप्रेजेंट करने का तरीका है ये। ठीक है, सेकंड प्रॉपर्टी इसकी क्या होगी कि मास ऑफ बीटा पार्टिकल। ठीक है, तो mass of beta particle, beta particle का मास क्या होगा? तो मास इसका वही होगा 9.1 जो इलेक्ट्रॉन का होता है, ten raise to power minus thirty one K G. Charge of beta particle क्या होगा? ऑफ बीटा पार्टिकल, तो Q is equal to कितना होगा? One point six into ten raise to power minus nineteen coulomb. Specific charge क्या होगा इसका? स्पेसिफिक चार्ज बेटा किसको बोलते हैं? मा चार्ज अप को मास से डिवाइड कर दो। चार्ज को किससे डिवाइड कर दो? मास से डिवाइड कर दो। तो charge 1.6 into ten raise to power minus nineteen को मास से डिवाइड करोगे, यानी 9.1 into ten raise to power minus thirty one, तो आएगा 1.76 into ten raise to power eleven, और ये आएगा चार्ज अपान यानी कूलाम अपान किलोग्राम। कूलाम है ये कैपिटल, ये सी का मतलब कूलाम, तो ये स्पेसिफिक चार्ज आ जाएगा, जो कि ये सेकंड प्रॉपर्टी है। थर्ड प्रॉपर्टी बीटा पार्टिकल का क्या होगा कि हम इतना जानते हैं कि बीटा पार्टिकल और जो इलेक्ट्रॉन है, बीटा पार्टिकल और इलेक्ट्रॉन यानी कि कैथोड रे से फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन, ये दोनों नेचर ऑफ इलेक्ट्रॉन हैं, बट ये दोनों डिफर हैं किसमें? ओरिजिन में, कि ओरिजिनेट कहाँ से होते हैं। क्योंकि बीटा पार्टिकल तो न्यूक्लियस से, एटम के न्यूक्लियस से इमिट होता है, और जो कैथोड रे में मूविंग इलेक्ट्रॉन है वो कह सकते हैं कि ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन होता है। तो हम ये बात भी लिख सकते हैं।
तो हम ये लिख सकते हैं कि beta particle and cathode ray, cathode ray are fast moving electron, fast moving electron दोनों कैसे हैं? फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन हैं। बट याद रखना कि बीटा पार्टिकल कहाँ से ओरिजिनेट होता है? बीटा पार्टिकल ओरिजिनेट होता है न्यूक्लियस ऑफ एन एटम से, ये ओरिजिनेट होता है। तो ओरिजिनेट न्यूक्लियस ऑफ एटम से, न्यूक्लियस ऑफ एटम से होता है, एटम के न्यूक्लियस से होता है। और कैथोड रे कहाँ से ओरिजिनेट होता है? तो ये जो और इसका ओरिजिन पॉइंट है ये होता है ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन, ठीक है। तो it is, it is originate, originate orbital of atom, ठीक है। या हम ऐसे कह सकते हैं कि ऑर्बिटल का इलेक्ट्रॉन है, ऐसा कह सकते हैं कि ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन है। ये क्या है? ये ऑर्बिटल इलेक्ट्रॉन है। ऑर्बिटल कहाँ पर होता है? तो वो न्यूक्लियस के चारों ओर ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस के चारों ओर ऑर्बिटल प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियस में प्रोटॉन और न्यूट्रॉन रहते हैं और ये जो होते हैं इन्हीं को ऑर्बिटल बोलते हैं। इन्हीं को क्या बोलते हैं? ऑर्बिटल बोलते हैं। ये ऑर्बिटल होता है। तो जो हमारा कैथोड रे है ये यही कोई इलेक्ट्रॉन होता है जो ऑर्बिटल से पार्टिसिपेट करता है। लेकिन बीटा पार्टिकल कहाँ का होता है बेटा? ये न्यूक्लियस में, न्यूक्लियस में जब प्रोटॉन न्यूट्रॉन या न्यूट्रॉन प्रोटॉन में इंटरचेंज होता है तो उस दौरान जो बनने वाला इलेक्ट्रॉन होता है, यानी कि आप ऐसा कह सकते हो कि जब न्यूक्लियर डिके होता है किसी रेडियो एक्टिव एलिमेंट का, तो वहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन इमिट होता है उसे हम बीटा पार्टिकल कहते हैं। तो न्यूक्लियस से निकलने वाले इलेक्ट्रॉन को बीटा पार्टिकल बोलते हैं और ऑर्बिटल्स में पार्टिसिपेट करने वाले इलेक्ट्रॉन जब कभी भी वो होते हैं, मतलब कि एक बीम बनाते हैं, उन्हें कैथोड रे बोलते हैं। तो कैथोड रे में जो इलेक्ट्रॉन होता है वो ओरिजिनेट होता है ऑर्बिटल के इलेक्ट्रॉन होते हैं उसमें, और बीटा पार्टिकल में न्यूक्लियस के होते हैं, ठीक है। फोर्थ प्रॉपर्टी क्या होगी? फोर्थ प्रॉपर्टी क्या होगी? स्पीड ऑफ बीटा पार्टिकल के बारे में, तो ये थोड़ा सा alpha particle से ज़्यादा होगा और गामा पार्टिकल से कम होगा। तो हम ऐसा कह सकते हैं कि speed of beta particle, speed of beta particle is of the order of ten raise to power eight metre per second. But याद रखना कि but always speed of beta particle is less than, always हम ऐसे लिख दे रहे हैं less than less than gamma particle, less than हम कह सकते हैं गामा पार्टिकल, गामा पार्टिकल, या हम कह सकते हैं कि speed of light, speed of light. Gamma particle और स्पीड ऑफ लाइट से इसकी स्पीड क्या होती है, कम होती है, ये याद रखना, ठीक है। बट alpha particle से इसकी स्पीड क्या होती है, ज़्यादा होती है। alpha particle से बीटा पार्टिकल की स्पीड ज़्यादा होती है, ठीक है। हाँ, लेकिन ये याद रखना कि हम ये कह रहे हैं कि गामा पार्टिकल से बीटा की स्पीड कम होती है, अल्फ़ा से ज़्यादा होती है, लेकिन अल्फ़ा बीटा गामा तीनों रेडियो एक्टिव सब्सटेंस से ही निकलते हैं, यानी कि जब किसी न्यूक्लियस का डीके होता है तब एक तीनों ये निकलते हैं, लेकिन इनकी स्पीड डिफर होती है, ये याद रखना, ठीक है। नेक्स्ट है, एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो हमारा बीटा पार्टिकल है ये निकलता कैसे है। जब कोई रेडियो एक्टिव सब्सटेंस के अंदर न्यूक्लियर डिके होता है और एक न्यूट्रॉन, एक न्यूट्रॉन एक प्रोटॉन में बदल जाता है तो उस टाइम पर हमारा एक बीटा पार्टिकल निकलता है। न्यूक्लियस के अंदर कंटिन्यूअसली न्यूट्रॉन प्रोटॉन में बदल रहे हों और उस टाइम पर बीटा पार्टिकल निकलता है। एक न्यूट्रॉन एक प्रोटॉन में बदल जाए तो यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन यानी एक बीटा पार्टिकल मिलेगा हमको, ठीक है, इस तरीके से। नेक्स्ट प्रॉपर्टी जो होगी फिफ्थ नंबर होगा। फिफ्थ नंबर में क्या होगा कि बीटा पार्टिकल आयोनाइज कर देता है किसी गैस को, लेकिन alpha particle से कम ही कर पाता है। तो हम ऐसा भी कह सकते हैं कि beta particle, beta particles ionize the gas, gas through which they pass, through which they pass. जब किसी गैस से ये पास होता है तो उस गैस को ये आयोनाइज्ड कर देता है। तो ionization power, ionization power of beta particle, of beta particle, beta particle, particle is equal to the ionization power, ionization power of alpha particle, alpha particle, alpha particle के आयोनाइजेशन पावर को 100 से डिवाइड कर दो तो जो आयोनाइजेशन पावर मिलता है वो बीटा पार्टिकल का मिलता है। और याद रखना कि ionization, ionization power of beta particle, particle is equal to 100 into ionization, power of gamma particle, gamma particle से के आयोनाइजेशन पावर में हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दो तो जो आयोनाइजेशन पावर मिलता है वो बीटा पार्टिकल का मिलता है। और alpha particle को के आयोनाइजेशन पावर को हंड्रेड से डिवाइड कर दो तो क्या मिलेगा, ionization power of beta particle. इसका मतलब साफ है कि alpha particle का आयोनाइजेशन बीटा पार्टिकल से हंड्रेड गुना ज़्यादा होता है और गामा पार्टिकल से टेन थाउजेंड टाइम्स क्या होता है, आयोनाइजेशन पावर अल्फ़ा का ज़्यादा होता है। हालांकि ये प्रॉपर्टी ऑफ बीटा है, लेकिन मैं बता रहा हूँ कि अल्फ़ा का यही होता होगा, तभी तो ये रिलेशन निकल कर आया है कि अल्फ़ा बी, बीटा का आयोनाइजेशन पावर अल्फ़ा में हंड्रेड से डिवाइड करोगे तो जाके मिल जाएगा और गामा में हंड्रेड से मल्टीप्लाई करोगे तो जाके मिल जाएगा। तो आप ऐसा भी याद रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट जो प्रॉपर्टी होगी वो प्रॉपर्टी होगी six number, penetration power of beta particle, ठीक है। Penetration power of beta particle is more than alpha, more than alpha particle but less than gamma particle, alpha particle but less than gamma particle या गामा रेडिएशन बोल सकते हो आप, तो मैं रेडिएशन ही लिख दे रहा हूँ। तो ये चीज़ है। देखो अल्फ़ा के लिए आपने पढ़ा था कि three to five centimetre air में वो चल सकता है और पेपर से या कार्डबोर्ड से उसको हम रोक सकते हैं। अल्फ़ा के लिए यही लिखा था आपने कि three to eight, three to eight centimetre वो एयर में चल सकता है, इसे कार्डबोर्ड या थिन पेपर सीट से हम रोक सकते हैं। और आपने ये भी लिखा था कि पेनिट्रेशन पावर जो होगा वो पेन, मतलब कि जो पेनिट्रेट करने की क्षमता होगी वो अल्फ़ा में कम होगा, बीटा में ज़्यादा होगा और गामा में सबसे ज़्यादा होगा। तो बीटा किस चीज़, बीटा का जो पेनिट्रेशन है वो पेनिट्रेशन क्या है, तो बीटा के लिए पेनिट्रेशन पावर का अगर हम बात करें तो ये नियरली फाइव मीटर एयर में चल लेता है। नियरली कितना मीटर एयर में चल लेता है, नियरली फाइव मीटर एयर में ये ट्रैवल कर लेता है। याद रखना ये, ये फाइव मीटर एयर में ट्रैवल कर लेता है। और ये थिन कार्ड सीट से रोका जाता है, थिन कार्ड सीट से रोक लिया जाता है। और एल्युमिनियम की फॉइल अगर की बात करें तो five millimetre, five millimetre thick, thick aluminium की सीट अगर हम लें तो उससे हम इसको रोक पाएंगे, बीटा पार्टिकल को स्टॉप कर पाएंगे। तो बीटा पार्टिकल इतने फाइव मिलीमीटर की थिन सीट को थिन सीट से रोक लिया जाएगा। एयर में फाइव मीटर चलेगा, जबकि alpha particle three to eight centimetre ही चल पाता है। और बीटा alpha particle एक पेपर सीट से ही रोक लिया जाएगा और इसमें एल्यूमिनियम की सीट होनी चाहिए और फाइव मिलीमीटर थिकनेस की होनी चाहिए, तो हम उससे जाके इसको रोक पाएंगे। तो ये हो गया हमारा सिक्स। अब हो गया seven number property. Seven number में बीटा पार्टिकल नेगेटिव चार्ज होता है। बीटा पार्टिकल कैसा चार्ज होता है? Beta particle particle are negative charge. कैसा चार्ज होता है बेटा? नेगेटिव चार्ज होता है, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल। अब ये कैसे आपने पता लगाया कि नेगेटिव चार्ज पार्टिकल होता है? तो हमने 1903 में होने वाला जो रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट था, उस एक्सपेरिमेंट में क्या किया था कि एक हमने ऐसे चैम्बर लिया था, एक ऐसे चैम्बर लिया था लेड का, और उसमें एक रेडियो एक्टिव मटेरियल यहाँ पर रखा था, और रेडियो एक्टिव मटेरियल से जब ये तीनों रेज निकल रही थी तो हमने क्या किया कि पॉजिटिव और नेगेटिव यहाँ पर दो प्लेट लगाकर एक इलेक्ट्रिक फील्ड जनरेट कर दी। और उस इलेक्ट्रिक फील्ड में हमने क्या देखा था कि हमारा जो alpha particle है वो नेगेटिव प्लेट की ओर चला गया था, बीटा पार्टिकल हमारा पॉजिटिव प्लेट की ओर चला गया था। तो पॉजिटिव पॉजिटिव में क्या होता है, नेगेटिव नेगेटिव में क्या होता है, रिपल्सन होता है, और नेगेटिव पॉजिटिव में, पॉजिटिव नेगेटिव में अट्रैक्शन होता है। तो अगर ये बीटा पार्टिकल नेगेटिव चार्ज नहीं है तो पॉजिटिव प्लेट की ओर क्यों आया? और ओबियसली पॉजिटिव प्लेट की ओर अगर ये अट्रैक्ट हुआ तो it means that कि ये नेगेटिव चार्ज है। तो रदरफोर्ड एक्सपेरिमेंट से ये एविडेंस मिलता है कि बीटा पार्टिकल नेगेटिव चार्ज है और alpha particle पॉजिटिव चार्ज है, because of they are attract by the negative plate, क्योंकि alpha particle को नेगेटिव प्लेट अट्रैक्ट कर रही है और बीटा पार्टिकल को पॉजिटिव प्लेट अट्रैक्ट कर रही है। तो इससे पता चल जाता है कि बीटा नेगेटिव चार्ज है, अल्फा पॉजिटिव चार्ज है। तो यहाँ पर ये एक एविडेंस मिल जाता है, ठीक है। और गामा ना तो नेगेटिव प्लेट की ओर अट्रैक्ट हो रही है या डेविएट हो रही है, ना तो पॉजिटिव प्लेट की ओर डेविएट हो रही है। It means that कि जो गामा है वो न्यूट्रल चार्ज है, चार्जलेस है, उस पर कोई चार्ज ही नहीं है। तो बीटा पार्टिकल इस तरीके से नेगेटिव चार्ज आ जाता है। That is the seven property, seventh property of the beta particle. Eight number क्या होगा? Eight number beta particle affected करता है फोटोग्राफिक प्लेट को, क्योंकि ये न्यूक्लियर डीके से हो निकल रहा है और न्यूक्लियर डीके तो फोटोग्राफिक प्लेट को अट्रैक्ट वो इफेक्ट करेगा ही करेगा। तो बीटा पार्टिकल हम ऐसा लिख सकते हैं कि बीटा पार्टिकल अफेक्टेड या अफेक्ट अ फोटोग्राफिक प्लेट, Photographic plate, photographic plate पर चमक उत्पन्न करता है, समझ गए ना, या उसको अफेक्ट करता है। नाइन नंबर क्या होगा कि beta particle, beta particle causes क्या करेगा, चमक उत्पन्न करता है, ये बात भी हम लिख लेते हैं। तो ये फ्लोरोसेंस ऑन स्ट्राइकिंग, जब ये फोटोग्राफिक प्लेट से या किसी फ्लोरोसेंट मटेरियल से स्ट्राइक करता है तो चमक उत्पन्न कर देता है। तो striking, striking a fluorescent material, जैसे क्या होता है कि आप रात में गाड़ी चलाते हो तो देखते हो कि वहाँ पर आपकी गाड़ी की हेडलाइट किसी बोर्ड पर पड़ता है तो वो चमकने लगता है, लिखा होता है डाइवर्जेंस, कन्वर्जेंस, ये मतलब एक्सीडेंटल प्लेस है, स्पीड स्लो, स्पीड फास्ट लिखा हुआ होता है। तो वो क्या होता है, उसकी खुद की अपनी लाइट नहीं होती है, वो एक ऐसा फ्लोरोसेंट मटेरियल है जिस पर लाइट पड़ते ही उस पर चमक उत्पन्न हो जाएगी, जैसे रेडियम वगैरह, ठीक है। तो वो जो बीटा पार्टिकल है, beta particle cause the fluorescence, और alpha particle भी तो कॉज द फ्लोरोसेंस, वो भी तो चमक उत्पन्न करता था जब किसी इस, किसी फ्लोरोसेंट मटेरियल से स्ट्राइक करता था। तो ये वाली जो प्रॉपर्टी है ये अल्फा के लिए भी सेम है, बीटा के लिए भी सेम है, ठीक है। नेक्स्ट है ten number property, beta particle produce करता है एक्सरे, ये भी याद रखना। बीटा पार्टिकल क्या प्रोड्यूस करता है, beta particle produce, produce, produce X-ray, X, X-rays कब ये प्रोड्यूस करता है ये भी याद रखना, when they are stopped by the metal. और कैसा मेटल होना चाहिए, हाई एटॉमिक नंबर का मेटल होना चाहिए, याद रखना। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर लिख देता हूँ कि सच एज टांगस्टन, तो of high atomic, high atomic, atomic number, high atomic number, ठीक है, and high melting point, melting point, ठीक है। और लास्ट इसकी जो प्रॉपर्टी है वो क्या है कि beta particle cause, cause more biological damage, याद रखना ये प्रॉपर्टी भी कि beta particle, particle cause more biological damage, मोर बायोलॉजिकल डैमेज, ठीक है, ज़्यादा बायोलॉजिकल डैमेज। क्यों बायोलॉजिकल डैमेज ज़्यादा कर देता है? इसकी स्पीड अल्फ़ा से एक तो ज़्यादा होती है, ऊपर से पाँच पाँच मीटर ये एयर में ट्रैवल कर लेता है, तो पेनिट्रेशन पावर भी इसकी ज़्यादा है, और पेनिट्रेशन पावर ज़्यादा है, आयोनाइज, आयोनाइजेशन पावर थोड़ा सा कम है, लेकिन पेनिट्रेशन पावर इसका बहुत ज़्यादा है, तो बायोलॉजिकल डैमेज तो कर ही देगा, फास्ट मूविंग इलेक्ट्रॉन है ये। और ये जो beta particle cause more biological damage है, तो ये किससे कंपैरिजन करके बोला गया है? देन द alpha particle से। किससे? alpha particle से, ठीक है। और याद रखना कि as they can, they can easily pass through, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बेटा, द स्किन. हम इससे बहुत प्रिकॉ-, प्रिकॉशन है ये हमारे लिए कि हम जहाँ पर बीटा पार्टिकल वगैरह का इमिशन हो रहा हो वहाँ पर ज़्यादा देर ना रुकें, वहाँ पर हमारा बायोलॉजिकल डैमेज हो सकता है कुछ ना कुछ। वो तुरंत तो इफेक्ट नहीं दिखाएगा, लेकिन धीरे धीरे अपना इफेक्ट दिखाएगा। तो दीज आर, हम कह सकते हैं कि these are property of of beta particle, these are eleven property which is very important for us. तो आप इसको ध्यान से देख सकते हैं और पढ़ लें इसको, एग्ज़ाम में आते ही आते हैं। अल्फ़ा बीटा गामा की प्रॉपर्टी में से एक दो नंबर का न्यूमेरिकल सॉरी क्वेश्चन आपको ज़रूर मिलेगा बेटे, बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है ये। तो इस लेक्चर में हम लोग यहीं तक बात करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर में हम प्रॉपर्टी ऑफ गामा रेडिएशन की बात करने वाले हैं। Thanks for watching the video, thank you बेटा।